हेलो एवरीवन, मैं Sanjeeta Jain Magnet Brains Hindi medium channel पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। Magnet brains प्रोवाइड कराता है आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज। हम प्रोवाइड कराते हैं आपको क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, तो देर किस बात की, आइए और जुड़िए magnet brains के साथ। आज के सेशन में मैं आपके लिए लेके आई हूँ class 10th बोर्ड एग्जामिनेशन की सोशल साइंस में इतिहास यानी कि हिस्ट्री में भूमंडलीकृत विश्व के बनने का अगला पार्ट, जो हम पढ़ेंगे आज किसके बारे में, विश्व अर्थव्यवस्था में महामंदी का दौर। पिछले चैप्टर तक हमने क्या पढ़ा था, महायुद्धों के दौरान विश्व की अर्थव्यवस्था। तो अपन ने जाना कि जब प्रथम विश्व युद्ध शुरू हुआ था 1914 से जो 1919 तक चला था, तो उस दौरान विश्व की अर्थव्यवस्था किस तरीके से गड़बड़ा गई थी। अब महायुद्धों के दौरान जब विश्व की अर्थव्यवस्था गड़बड़ाई, उसमें हमने दो तीन चीजें पढ़ी थी। पहला तो पढ़ा था कि युद्धकालीन रूपांतरण यानी कि युद्ध के दौरान अर्थव्यवस्था में किस तरीके के परिवर्तन देखने को मिलते हैं। दूसरी बात हमने पढ़ी थी, दूसरी बात किस बारे में पढ़ी थी, युद्धोत्तर सुधार यानी कि युद्ध के बाद अर्थव्यवस्था में किस तरीके के सुधार किए गए। उसमें हमने जाना था कि सबसे ज्यादा सुधार किस देश की अर्थव्यवस्था में हमें देखने को मिले थे। सबसे ज्यादा सुधार जो है हमें अमेरिका की अर्थव्यवस्था में देखने को मिले थे। अब आज हम आज हम देखने वाले हैं विश्व अर्थव्यवस्था में महामंदी का दौर, यानी कि महायुद्ध के दौरान जब प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जब विश्व की अर्थव्यवस्था गड़बड़ा गई थी तो महामंदी की स्थिति पूरे विश्व में पैदा हो गई थी। तो महामंदी की स्थिति का असर जो है विश्व अर्थव्यवस्था पर किस तरीके से पड़ा, आज उसी के बारे में हम जानने वाले हैं। तो फटाफट से आप सभी आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक कर दें और ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें। तो फटाफट से ये काम करें आप, और तब तक मैं अपना काम स्टार्ट करती हूँ। मेरा काम क्या है? <coughs> मेरा काम क्या है? मेरा काम है आप तक अच्छी से अच्छी जानकारी पहुंचाना। तो चलिए शुरू करते हैं। महामंदी के बारे में सबसे पहले अपन जानते हैं कि महामंदी क्या है, किस तरीके से विश्व अर्थव्यवस्था में विश्व युद्ध के कारण, महायुद्ध के कारण महामंदी का दौर नजर आता है। <coughs> तो आर्थिक महामंदी की शुरुआत जो है, आर्थिक महामंदी की शुरुआत जो है 1929 से ही शुरू हो चुकी थी और यह संकट जो है 30 के दशक के मध्य तक बना रहा। इस दौरान दुनिया के ज्यादातर हिस्सों के उत्पादन, ध्यान दें, दुनिया के ज्यादातर हिस्सों के उत्पादन, रोजगार, आय और व्यापार में भयानक गिरावट दर्ज करी गई थी। मंदी की स्थिति उत्पन्न हो रही है तो उत्पादन में गिरावट हो रही है, लोगों को रोजगार कम मिल रहा है। जब उत्पादन और रोजगार दोनों में गिरावट आएगी, लोग बेरोजगार होंगे, तो <coughs> आय में तो कमी होगी ही, इनकम में तो कमी होगी ही, व्यापार में भयानक गिरावट भी दर्ज करी गई। तो इन क्षेत्रों में जो है मंदी का सामना हमें करना पड़ा। कृषि क्षेत्रों की बात करें, कृषि क्षेत्रों और समुदायों पर सबसे ज्यादा जो समुदाय कृषि क्षेत्र से संबंधित थे उन पर सबसे ज्यादा असर इस महामंदी का हमें देखने को मिलता है। ऐसा क्यों हुआ था? कृषि क्षेत्र पर महामंदी का असर सबसे ज्यादा देखने को क्यों मिला? क्योंकि <coughs> ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि औद्योगिक उत्पादों की तुलना में खेतीहर उत्पादों की कीमतों में ज्यादा भारी और ज्यादा समय तक कमी बनी रही। युद्ध के बाद जो है औद्योगिक उत्पादन तो तेजी से बढ़ा, लेकिन कृषि उत्पादन नहीं बढ़ा और कृषि के क्षेत्र में उत्पादन की कमी जो है लंबे समय तक बनी रही। औद्योगिक उत्पादन में तो तेजी आई, लेकिन कृषि क्षेत्र और कृषि समुदाय पर इसका सबसे ज्यादा बुरा असर क्यों पड़ा कि औद्योगिक उत्पादन की तुलना में कृषि क्षेत्र के उत्पादन में जो है ज्यादा समय तक, ज्यादा समय तक, लंबे समय तक जो है कमी बनी रही। उसके बाद देखें, इस महामंदी के भी कई कारण थे, ठीक है। महामंदी ऐसे ही नहीं आई थी, हर चीज के पीछे कुछ ना कुछ रीजन होते ही हैं। तो इस महामंदी का भी कारण था। इसका पहला कारण हम देखें तो पहला कारण ये था कि कृषि क्षेत्र में अति उत्पादन की समस्या बनी हुई थी। अब अगर कृषि क्षेत्र में अति उत्पादन की समस्या बनी हुई है, उत्पादन ज़्यादा दिख रहा है, इसका मतलब ये है कि सप्लाई ज़्यादा हो रही है, डिमांड कम हो रही है। जितनी मांग नहीं है, जितने अनाज की ज़रूरत नहीं है, उससे ज़्यादा मात्रा में अनाज का उत्पादन किया जा रहा है। तो पहला कारण क्या था मंदी का कि कृषि क्षेत्र में अति उत्पादन की समस्या बनी हुई थी। अति उत्पादन के कारण क्या होगा, जब सप्लाई ज़्यादा होगी, डिमांड कम होगी तो कीमतें गिरेंगी, यानी कि अनाज की कीमतें कम हो चुकी थी और अनाज की कीमतें कम हो चुकी थी, उत्पादन बढ़ता जा रहा था, तो जितना उपभोग होना चाहिए था उससे ज़्यादा उत्पादन होगा तो क्या होगा, जितना उपभोग नहीं हो रहा है, यानी कि जितने अनाज का प्रयोग नहीं हो रहा है, जितना अनाज उपयोग में नहीं लाया जा रहा है वो बेकार हो रहा है। अब भाई अनाज है, कई सालों तक तो नहीं चल सकता, तो अनाज जो है वो धीरे-धीरे सड़ने लगा। तो कृषि उत्पादों की गिरती कीमतों के कारण स्थिति और खराब हो गई, कीमतें गिरी और किसानों की आय घटने लगी। तो आमदनी बढ़ाने के लिए <coughs> आमदनी बढ़ाने के लिए किसान उत्पादन बढ़ाने का प्रयास करने लगे। अब कीमत कम हुई तो किसानों की आय भी कम होने लगी। अब किसानों की आय कम होने लगी तो किसान जो है अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए उत्पादन और ज़्यादा बढ़ाने लगे। उनने सोचा कि हम उत्पादन और ज़्यादा बढ़ाएंगे तो माल तो ज़्यादा बिकेगा तो हमारे पास पैसे आएंगे, भले ही कम आए पैसे लेकिन उत्पादन ज़्यादा होगा तो जितना ज़्यादा बिकेगा उतने ज़्यादा पैसे आएंगे, भले ही वो सस्ता बिके। तो।
उत्पादन बढ़ाने का वो प्रयास करने लगे ताकि कम कीमत पर ही सही लेकिन ज़्यादा माल पैदा करके वे अपना आय स्तर बनाए रख सके। पर ऐसा नहीं हुआ था, क्योंकि उत्पादन बढ़ाने से उत्पादन बढ़ाने से जो है, जो जितना अनाज उपयोग में नहीं लाया जाना था वो तो वेस्ट ही हो रहा था, वो तो सड़ ही रहा था। अब देखें कि बाजारों में कृषि उत्पादों की आमद और भी बढ़ गई। उत्पादन ज़्यादा बढ़ा तो कृषि उत्पाद ज़्यादा आने लगे बाजार में और जाहिर है कि कीमतें और नीचे चली गई। मतलब कि उत्पादन जितना ज़्यादा बढ़ता गया, किसानों ने सोचा कि हम जितना ज़्यादा उत्पादन करेंगे उतना ज़्यादा पैसा हमारे पास आएगा, लेकिन ज़्यादा उत्पादन बढ़ाने से कीमतें जो हैं और ज़्यादा कम हो गई। यानी कि जब मान लो कोई अनाज पाँच रुपए किलो में बिक रहा है, ठीक है, अब और ज़्यादा <coughs> उत्पादन हुआ तो वो अनाज जो है चार या तीन रुपए किलो में बिकने लगा। यानी कि जैसे जैसे उत्पादन बढ़ा वैसे वैसे कीमतें और घटती चली गई और खरीदारों के अभाव में, खरीदारों के अभाव में कृषि उपज जो है पड़ी पड़ी सड़ने लगी। यानी कि आवश्यकता थी ही नहीं उतनी उपज की, तो खरीदार थे ही नहीं। तो जहां खरीदारों का अभाव दिखा, खरीदारों की कमी हुई, तो कृषि उपज जो है पड़ी पड़ी बाजारों में सड़ने लगी। ये हो गया क्या एक कारण। <coughs> एक कारण क्या हुआ कि कृषि उत्पादों का बढ़ना, ठीक है। अब देखें दूसरा कारण देखें। <coughs> दूसरे कारण की बात करें तो 1920 के दशक के मध्य में बहुत सारे देशों ने, कब? 1920 के दशक के मध्य में बहुत सारे देशों ने अमेरिका से कर्ज लेकर अपनी निवेश संबंधी जरूरतों को पूरा किया था। कर्ज कहाँ से लिया था भाई? अमेरिका से कर्ज लिया था और अपनी निवेश संबंधी जरूरतों को पूरा किया था। जब हालात अच्छे थे, पहले जब हालात अच्छे थे तो अमेरिका से कर्ज जुटाना बहुत आसान था, लेकिन जब संकट आया, मंदी का दौर आया, <coughs> वस्तुओं की कीमतें नीचे गिरी, तो संकट का संकेत मिलते ही अमेरिकी उद्यमियों के होश उड़ गए। अब भाई अमेरिकी उद्यमियों के होश क्यों उड़ गए? क्योंकि उनने भर भर के कर्जा बांट रखा था, ठीक है। अब देखा कि भाई विश्व की अर्थव्यवस्था गिर रही है, महामंदी का दौर है, तो हमारा पैसा वापस कैसे आएगा? हमने पैसा तो इतना बांट दिया है, कर्जा तो इतना बांट दिया है, कई देशों को उधार पैसा बांट रखा है, लेकिन वो देश जो है उधार चुकाने की हालत में है ही नहीं। तो जब आप किसी को उधार दें और वो पैसा आपको वापस ना मिले तो घाटा किसका है? आपका ही घाटा है। इसीलिए इसीलिए जो है संकट का संकेत मिलते ही अमेरिकी उद्यमियों के होश उड़ गए, ठीक है। अब देखें फिर क्या-क्या होता है। <coughs> जो देश अमेरिकी कर्जे पर सबसे ज्यादा निर्भर थे उनके सामने गहरा संकट आ खड़ा हुआ, क्योंकि वो अपना काम कैसे चला रहे थे, अमेरिका पर निर्भर होके, अमेरिका से पैसा ले लेके। यूरोप में कई बड़े बैंक धराशायी हो गए। यूरोप ने ही सबसे ज्यादा कर्जा लेके रखा था। कई देशों की मुद्रा की कीमत जो है बहुत बुरी तरह गिर गई। मुद्रा की कीमत गिर जाने से क्या मतलब है? <coughs> यानी कि अभी अपन वर्तमान की बात करें तो <coughs> जितना अमेरिकी डॉलर है, ठीक है, यानी कि भारत के एक रुपए की कीमत जो है वो कम है, लेकिन अमेरिकी डॉलर जो है बहुत ज्यादा होते हैं। तो अगर अमेरिकी डॉलर की कीमत गिर जाए और रुपए की वैल्यू मान लो बढ़ जाए तो अमेरिका का क्या होगा? अमेरिका की मुद्रा की कीमत मान लो बहुत बुरी गिर गई। अभी क्या है कि अमेरिका का डॉलर बहुत ऊपर है, भारत का रुपया नीचे गिरा हुआ है। आई बात समझ में? तो अमेरिकी सरकार जो है इस महामंदी से अपनी अर्थव्यवस्था को बचाने के लिए, अब अमेरिकी सरकार क्या उपाय कर रही है महामंदी से खुद की अर्थव्यवस्था को बचाने के लिए आयातित पदार्थों पर दो गुना सीमा शुल्क वसूल करने लगी। अब भाई उसको तो अपनी भरपाई करनी है, अपने देश को समृद्ध बनाना है, लेकिन उसने कर्जा दे के रखा है, महामंदी सामने दिख रही है, दूसरे देश कर्ज जुटाने की, कर्ज चुकाने की हालत में ही नहीं है, तो अमेरिका क्या रास्ता निकालता है? अमेरिका <coughs> रास्ता निकालता है कि आयातित पदार्थों पर दो गुना सीमा शुल्क हम वसूल करेंगे, यानी कि हमारे देश को जो माल आयात किया जाएगा, हमारा देश, हमारे देश के लोग जो भी माल दूसरे देश से मंगाएंगे, आयात करेंगे, उस पर हम सीमा शुल्क जो है, सीमा शुल्क जो है कितना, दो गुना वसूल करेंगे। किसान उपज नहीं बेच पा रहे थे, किसान अपनी उपज नहीं बेच पा रहे थे और कारोबार जो है ठप्प पड़ गए थे महामंदी के इस दौर में। इतनी बातें क्लियर हुई। अगर यहाँ तक कोई समस्या हो, अगर यहाँ तक कोई समस्या हो तो फटाफट से आप सभी मुझे कमेंट करके बता दें, आपकी समस्या का समाधान किया जाएगा, सारे क्वेश्चंस का आंसर दिया जाएगा। तो बढ़ते हैं आगे। <coughs> कारोबार ठप हो गए, किसानों की आय कम होने लगी, देश कर्ज में डूब गए, बेरोजगारी बढ़ने लगी। बेरोजगारी बढ़ने लगी तो लोग काम की तलाश में दूर दूर तक जाने लगे। अब जहां पे उनको काम नहीं मिलेगा तो वो दूसरी जगह तो जाएंगे ही काम की खोज में, क्योंकि पेट तो पालना है, खर्चा तो चलाना है। अमेरिकी बैंकिंग व्यवस्था भी धराशायी हो गई। अमेरिकी बैंकिंग व्यवस्था कैसे धराशायी हो गई? क्योंकि अमेरिका के बैंकों ने ही तो दूसरे देशों को कर्जा बांट के रखा था। अब दूसरे देश कर्जा लौटाने की हालत में ही नहीं है, तो अमेरिका के बैंक भी जो है खाली हो गए, बैंक धराशायी हो गए। निवेश से अपेक्षित लाभ ना पा सकने, यानी कि जितना इन्वेस्टमेंट किया था, जितना निवेश किया था, उस निवेश के अनुसार जितनी उम्मीद थी कि इतना प्रॉफिट होगा, उतना प्रॉफिट ना हो पाने के कारण, कर्जे वसूल ना कर पाने के कारण, <coughs> जमाकर्ताओं की जमा पूंजी ना लौटा पाने के कारण हजारों बैंक दिवालिया हो गए और बंद कर दिए गए। अब भाई जमाकर्ताओं की पूंजी कैसे नहीं लौटा पाए? भाई जो बैंक जो है, जो पूंजी जमा करती है वही पूंजी तो लोगों को उधार देती है, ठीक है। अब वो पूंजी जो है कई सारे देशों को, यूरोपीय देशों को अमेरिका ने उधार दे रखी थी, तो अब जो पैसा वहां के लोगों ने जमा किया था अमेरिकी बैंकों में, वो अमेरिका कहाँ से लौटाएगा? तो <clears throat> ना तो वो इन्वेस्टमेंट से प्रॉफिट कमा पा रहा है, ना ही दूसरे देशों से कर्जे वसूल कर पा रहा है। कर्जे वसूल नहीं कर पा रहा, इसीलिए जमाकर्ताओं की जमा पूंजी भी नहीं लौटा पा रहा। इसी के कारण अमेरिका के हजारों बैंक दिवालिया हो गए और बंद कर दिए गए। तो आप देख रहे हैं कि विश्व अर्थव्यवस्था का महामंदी का दौर महायुद्ध के दौरान पूरे विश्व पर नजर आता है। क्लियर हो गई बात? चलिए आगे देखें। अब हम देखें भारत और महामंदी। अभी हमने विश्व के अन्य देशों की बात करी, खासतौर से यूरोपीय देश और अमेरिका की बात करी, ठीक है। अब बात करते हैं हम भारत और महामंदी की बात करते हैं कि भारत पर भारत पर वैश्विक महामंदी का विश्व युद्ध के कारण क्या असर दिखलाई पड़ता है। तो भारत भी इससे अछूता ना था महामंदी से, भारत पर भी इसका बराबर असर देखने को मिलता है। किस तरीके से मिलता है इसको भी बहुत अच्छे से अपन देख लेते हैं। तो भारत और महामंदी, <coughs> औपनिवेशिक भारत, औपनिवेशिक भारत यानी कि भारत के जिन हिस्सों पर, भारत के जिन जिन हिस्सों पर जो है औपनिवेशिकों का शासन था, जैसे कि ब्रिटिश का, फ्रांस का, कई सारे अपन ने कल मैप के माध्यम से एक पिछली क्लास में देखे थे, ठीक है। तो औपनिवेशिक देश कौन से होते हैं? औपनिवेशिक देश वो देश होते हैं, उपनिवेशवाद किसे कहा जाता है या औपनिवेशिक शासन किसे कहा जाता है कि जब एक समृद्धशाली देश समृद्ध होते हुए भी अपने से निर्बल देशों पर वहां के प्राकृतिक संसाधनों के दोहन करने के लिए, वहां से कच्चा माल प्राप्त करने के लिए उन पर शासन करता है, ठीक है, उनसे व्यापारिक संबंध स्थापित करता है, तो उस शासन को औपनिवेशिक शासन या उपनिवेशवाद कहा जाता है। तो जो औपनिवेशिक भारत था, यानी कि भारत के जिन जिन स्थानों पर भारत पर जिस भी औपनिवेशिक सत्ता का शासन था, तो औपनिवेशिक भारत कृषि वस्तुओं का निर्यातक और तैयार मालों का आयातक बन चुका था।
औपनिवेशिक भारत में क्या हुआ था, यहाँ की जो कृषि वस्तुएं थी, कृषि द्वारा उत्पादित जो कच्चा माल था वो दूसरे देशों को भेजा जाता था और दूसरे देशों से जो है वही मटेरियल, वही रॉ मटेरियल जो है उत्पाद बन के, एक नया प्रोडक्ट बन के भारत को आयात किया जाता था। आप समझ रहे हैं किस तरीके से ब्रिटेन की क्रोनोलॉजी थी। ब्रिटेन ने <coughs> यहीं के यहीं के कच्चे मालों का उपयोग करके, क्योंकि यहाँ पे कच्चे कच्चा माल जो है, कृषि उत्पाद जो है भारी मात्रा में अवेलेबल थे, तो लागत कम पड़ी, तो कम लागत में यहाँ से कच्चे माल को अपने देश पहुंचाया और वहां उद्योगों में उस माल का जो है प्रोडक्शन करवाया, उत्पादन करवाया, नया माल तैयार करवाया और उनको फिर भारत जो है भारत जो है दोगुनी कीमत पर खरीद रहा है। उसी का आयात भारत में दोगुनी कीमत पर हो रहा है। तो औपनिवेशिक भारत जो है कृषि वस्तुओं का निर्यातक और तैयार माल का आयातक बन चुका था। महामंदी ने भारतीय व्यापार को फौरन प्रभावित किया <coughs> और 1928 से 1934 तक की बात करें तो 1928 से 1934 के बीच देश के आयात निर्यात घटकर लगभग आधे रह गए थे। यानी कि औपनिवेशिक भारत जो कृषि वस्तुओं का निर्यात करता था और ये तैयार माल का आयात करता था, तो ये आयात और निर्यात जो है 1928 से 1934 के बीच जो है घटकर आधा हो चुका था। शहरी निवासियों के मुकाबले किसानों पर ज्यादा असर दिखता है। शहरी निवासियों के मुकाबले किसानों और काश्तकारों को ज्यादा नुकसान होता है। भाई शहरी निवासियों के पास अन्य वैकल्पिक साधन थे, वहां के जो <coughs> जमींदार थे शहरी निवासी, तो उनका एक भाड़ा निश्चित था कि जो जमीन उनने किराए पे दे रखी है उससे निश्चित मात्रा में उन्हें भाड़ा किराया मिलना ही है, या जो अन्य नौकरियों में काम करते थे, ठीक है, उनकी भी तनख्वाहें निश्चित थी। यानी कि जो <coughs> सॉरी जो भी निश्चित वेतन भोगी व्यक्ति थे, जो शहरी व्यक्ति निश्चित वेतन भोगी थे, यानी कि जिनको हर महीना निश्चित वेतन मिलता था, एक निश्चित सैलरी मिलती थी, उन पर असर नहीं पड़ा। असर किस पर पड़ा? किसानों और काश्तकारों को ज्यादा नुकसान हुआ था। ठीक है, क्लियर हुई बात? चलिए, कृषि उत्पादों की कीमत तेजी से नीचे गिरी, लेकिन सरकार ने लगान वसूली में छूट देने से साफ इनकार कर दिया। कृषि से, कृषि क्षेत्र से जो लगान, जो कर सरकार वसूल करती थी, कृषि उत्पादों की कीमत तेजी से गिरने पर सरकार ने जो है लगान में छूट नहीं दी कि भाई अगर कृषि उत्पादों में कमी आ रही है, कृषि क्षेत्र की अर्थव्यवस्था गिर रही है, तो सरकार का दायित्व बनता है कि लगान में भी छूट दी जाए, कर में भी छूट दी जाए। लेकिन सरकार ने कृषि उत्पादों की कीमत तेजी से गिरने पर भी लगान वसूली में छूट देने से साफ इनकार कर दिया, तो किसानों की हालत गड़बड़ा गई।
सबसे बुरी मार उन काश्तकारों पर पड़ी जो विश्व बाजार के लिए उपज पैदा करते थे। किसानों और काश्तकारों पर सबसे ज्यादा असर पड़ा था, ना कि शहरी निवासियों पर। तो जो काश्तकार विश्व बाजार के लिए अपनी उपज पैदा करते थे उन पर सबसे ज्यादा असर पड़ा, क्योंकि अब आयात और निर्यात 1928 से 1934 के बीच जो है आधा हो गया था। ठीक है, तो ना आयात उतने अच्छे से हो पा रहा था, ना ही निर्यात हो पा रहा था। जो निर्यात काश्तकार करते थे विश्व बाजार में, ठीक है, विश्व बाजार के लिए जो उपज पैदा करते थे उनका माल जो है अब निर्यात नहीं हो पा रहा। लेकिन, लेकिन सरकार का कर्ज जो है उतना ही बना हुआ है। अब किसान और काश्तकार कैसे लगान चुका है। ठीक है, अब देखें बंगाल की बात करें तो बंगाल के <coughs> जूट पटसन उत्पादकों का निर्यात बंद हो गया था। बंगाल में जूट का उत्पादन सबसे ज्यादा होता है भारत में, तो जूट और पटसन उत्पादक जो थे बंगाल के, उनके उत्पादकों का निर्यात जो है बंद हो चुका था। तो कच्चे पटसन की कीमत जो है, कच्चे जूट पटसन की कीमत जो है वो 60% से भी ज्यादा गिर गई। ठीक है, कीमतें गिरती ही जा रही हैं। खर्चे पूरे करने के चक्कर में उनकी बचत खत्म हो चुकी थी, उनकी जो भी बचत थी वो भी खत्म हो गई। जमीन सूदखोरों के पास गिरवी रखनी पड़ी कि भाई खर्चा कैसे चलाएंगे, पैसा चाहिए, पैसों के लिए सूदखोरों के पास जमीन को गिरवी रखना पड़ा। घर में जो भी गहने जेवर थे वो सब बिक चुके थे। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से भारत पर धीरे-धीरे करके इस वैश्विक आर्थिक महामंदी का असर हमें सामने देखने को मिलता है। उसके बाद देखें कि प्रसिद्ध अर्थशास्त्री कीन्स का नाम सभी ने सुना होगा। तो <coughs> प्रसिद्ध अर्थशास्त्री कीन्स का मानना था कि भारतीय सोने के निर्यात से भी वैश्विक अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने में काफी मदद मिली थी। वैश्विक अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करना था, भारत सोने की चिड़िया के नाम से जाना जाता था, तो <coughs> भारत जो है सोने का निर्यात करने लगा। तो भारत के सोने के निर्यात करने से भी वैश्विक अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने में काफी मदद मिली थी। फिर 1931 के दौर की बात करें तो 1931 में मंदी अपने चरम पर थी, यानी कि सबसे ज्यादा मंदी का दौर था 1931 का दौर। और ग्रामीण भारत जो है असंतोष व उथल-पुथल के दौर से गुजर रहा था, क्योंकि शहरी निवासियों के बजाय ग्रामीण भारतीयों पर सबसे ज्यादा इस वैश्विक मंदी का असर पड़ा था, क्योंकि उनका उत्पादन तो हो रहा था लेकिन उत्पाद उनके बिक नहीं रहे थे, विश्व बाजार में उनकी पहुंच नहीं बन पा रही थी, विश्व बाजार से उनका आयात निर्यात घट चुका था, लेकिन सरकार को लगान बराबर देना पड़ रहा था। तो इसी वजह से, इसी वजह से ग्रामीण भारत में असंतोष व उथल-पुथल का दौर चालू हो गया था। उसी समय महात्मा गांधी ने क्या चालू किया था? उसी समय महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन चालू किया था।
<coughs> कीमतें गिर जाने के बावजूद भी शहरों में रहने वाले ऐसे लोगों की हालत ठीक रही जिनकी आय निश्चित थी। जिनकी आय निश्चित थी। किनकी आय निश्चित थी? शहरों में रहने वालों की। शहरों में <coughs> रहने वाले उन लोगों की आय निश्चित थी जो जमींदार थे। कैसे जमींदार? कि जो अपनी जमीन किराए पर देते थे। पहले क्या होता था कि अभी भी होता है कहीं कहीं कि खेती के लिए भूमि किराए पर दे दी जाती है तो बटाईदार जो होता है उस जमीन पर खेती करता है, ठीक है, और जितना उस जमीन का किराया होता है वो जिसकी जमीन होती है उस जमींदार को दे देता है। तो शहरों में रहने वाले जो निवासी थे, जो जमींदार थे, शहरों में रहने वाले जमींदारों को अपनी जमीन का किराया निश्चित मिलता था, चाहे तुम्हारी उपज हो या ना हो, या उस उपज की कीमत जो है, उस फसल की कीमत तुम्हें उचित कीमत मिले या ना मिले, हमारा किराया निश्चित है, हमें उतना ही आपको देना होगा। तो शहरों में रहने वाले ऐसे जमींदारों की आय निश्चित थी। साथ ही साथ जो निश्चित वेतन भोगी व्यक्ति थे, यानी कि हर महीने जिनको किसी भी माध्यम से, नौकरी के माध्यम से, सर्विस के माध्यम से, अन्य माध्यम से जिनकी आय निश्चित थी, ठीक है, तो उन पर इस वैश्विक महामंदी का असर देखने को नहीं मिलता है। तो इस वैश्विक महामंदी का असर सबसे ज्यादा भारतीय ग्रामीण व्यक्तियों को देखने को मिलता है। तो इस तरह से हमने क्या जाना, इस तरह से हमने जाना कि <clears throat> इस वैश्विक महामंदी का असर महायुद्ध के दौरान पूरे विश्व पर कैसे पड़ा और साथ ही साथ इस वैश्विक महामंदी का असर भारत की अर्थव्यवस्था पर कैसे पड़ा। तो भारत की अर्थव्यवस्था पर शहरी भारतीयों की अपेक्षा ग्रामीण भारतीयों पर, ग्रामीण किसानों पर, ग्रामीण काश्तकारों पर हमें सबसे ज्यादा देखने को मिलता है। क्लियर हो गई बात। तो आज हमने जाना कि महायुद्ध के दौरान वैश्विक महामंदी का असर किस तरीके से हम सभी को विश्व की अर्थव्यवस्था में देखने को मिलता है। अगर यहाँ तक आपका कोई डाउट हो, यहाँ तक कोई आपकी समस्या हो, तो फटाफट से आप नीचे कमेंट में करके बता दें। और <coughs> अगला सेशन जो है बहुत जल्दी आप सभी के सामने आने वाला है, इसके आगे का पार्ट जो है बहुत जल्दी आने वाला है। तो उस सेशन से जुड़ने के लिए आपको क्या करना होगा, उस सेशन से जुड़ने के लिए आपको magnet brains के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन से जुड़ा रहना होगा। साथ ही साथ अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं तो यहाँ जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दी गई है वहाँ से आप अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ हम प्रोवाइड कराते हैं आपके लिए हमारे टॉप कोर्सेज। वो टॉप कोर्सेज क्या हैं, सबसे बड़ी विशेषता आप यहाँ पे देखना, cbse इंग्लिश मीडियम और cbse Hindi Medium, दोनों मीडियम में cbse के कोर्सेज प्रोवाइड कराए जाते हैं। उसके साथ साथ यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड और mb बोर्ड, <coughs> तीन बोर्ड को हम कवर करते हुए चलते हैं। उसके अलावा अदर कोर्सेज भी हमारे पास अवेलेबल हैं, जैसे कि स्पोकन इंग्लिश, सीयूईटी, एनटीएसई और ओलंपियाड। और यूट्यूब के अलावा हम अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Insta, Twitter and Telegram पर भी अवेलेबल है। तो आज के सेशन को आप सभी ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो खुश रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you.